और BJP की तरफ से इस वक्त press conference की जा रही है। Gaurav Bhatia Arvind Kejriwal पर निशाना साध रहे हैं, सुनते क्या कुछ कह रहे हैं।
इंडियन पीनल कोड में एक अपराध है outraging the modesty of a woman, शब्दों से मर्यादा भंग की जाती है। लेकिन यहां महिला कहती है सात आठ बार मुझे थप्पड़ मारा गया, और किसने मारा? मारा उनके पीए विभव कुमार और उनके साथ जो लोग थे। किस जगह पे मारा? पिटाई घर, Arvind Kejriwal का मुख्यमंत्री आवास, Arvind Kejriwal की उपस्थिति में मारा। ये साधारण व्यक्ति के बस की बात नहीं है कि उसके घर पर किसी महिला के साथ मारपीट हो जाए और वो चुप रहे। ये कितना बड़ा महिला विरोधी व्यक्ति है। तेरह तारीख को घटना होती है, आज बारहवां दिन है। बारह दिन तक ये व्यक्ति बेशरम कहीं का एक शब्द नहीं बोलता है। ये महिलाओं की अस्मिता की लड़ाई लड़ेगा। मुख्यमंत्री का तो कर्तव्य था वो निकल कर आते, पीड़िता महिला के साथ खड़े होते, चाहे वो आम आदमी पार्टी की है या नहीं है, किसी भी महिला के साथ अगर ऐसा होता है तो मुख्यमंत्री का दायित्व है वो महिला के साथ खड़ा हो और जो आरोपी है उसको सख्त सजा मिले, ये सुनिश्चित करने का प्रयास करे, सहयोग करे जांच के साथ। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और देखिए, जो मैं आपके सामने तथ्य रखूंगा, इस पाखंडी महिला विरोधी Arvind Kejriwal का असली चरित्र आपके सामने आएगा, क्योंकि खामोशी भी कई बार लाखों शब्दों पे भारी पड़ती है। कैसे? Arvind Kejriwal ji CCTV footage मुख्यमंत्री आवास का कहां गायब हो गया? swatimaliwal जी ने जो कहा है, उन्होंने बताया कि जब उनके साथ मारपीट हुई उसके बाद विभव कुमार ने स्वयं एक वीडियो बनाया, पहली बात। दूसरी बात, यह वीडियो आठ से दस मिनट का था, अपने मोबाइल से ही बनाया होगा, आठ से दस मिनट का। तो आज सबसे बड़ा प्रश्न यह है, सीसीटीवी फुटेज नष्ट कर दिया जाता है, विभव कुमार का फोन फॉर्मेट क्यों होता है, सत्य सामने आता है। आठ से दस मिनट का जो वीडियो है, सारी सच्चाई छिपी थी।